2019 में हुआ क्या? किसने किसको धोखा दिया? आप तो कह रहे हैं कि आ, नड्डा जी ने भी कहा था, प्रधानमंत्री ने भी कहा था, अमित शाह जी ने भी कहा था और उद्धव जी मान चुके थे। तो फिर किसने किसको धोखा दिया? शरद पवार ने दिया, उसके बाद उद्धव ने दिया, उसके बाद अजीत पवार के साथ क्या हुआ? किसने किसको धोखा दिया?
देखिए, धोखा तो उद्धव जी ने दिया, क्योंकि हमारी मेजॉरिटी तो आई थी और मेजॉरिटी आने के बाद जिस समय उद्धव जी के ध्यान में आया कि नंबर्स इस प्रकार के हैं कि वो हमारे यहाँ से हटकर दूसरे दो लोगों के साथ चले जाए तो सरकार बन सकती है। ठीक है, दस सीटें अगर हमारी ज़्यादा होती ना तो उद्धव जी ये नहीं करते, क्योंकि नंबर ऐसा फंस गया था कि उनके ध्यान में आया कि now is a point where he can fulfil his aspiration, और उसी एस्पिरेशन के चलते उन्होंने congress से बातचीत, ncp से बातचीत शुरू की। अभी कुल मिलाकर अगर हम देखें तो वाकयात इतना ही हुआ कि आफ्टर टेन डेज, मतलब एक क्लियर मैंडेट मिला है और दस दिन वो टाल रहे हैं, हमारे फ़ोन भी नहीं ले रहे, हमसे बातचीत भी करने को तैयार नहीं है। तो हमारे ध्यान में आ गया कि he has decided, he has made up his mind, he wants to become a chief minister. तो फिर politics में ये होता है कि ऐसे समय आपको रिटेलिएट भी करना पड़ता है। तो ncp की ओर से कुछ लोगों ने हमसे बातचीत की, उन्होंने कहा कि जो तीन दलों की बातचीत चल रही है ना, हमको लगता नहीं ऐसी सरकारें चलेगी, सो हमको लगता है कि bjp ने और हमने साथ में आना चाहिए, तो एक स्ट्रांग गवर्नमेंट, स्टेबल गवर्नमेंट हम महाराष्ट्र में दे पाएंगे।
ncp और bjp,
हाँ जी, हाँ मैं, हाँ नहीं, वो आप पूरा सुन लीजिए तो आपके कई प्रश्न खत्म हो जाएंगे।
आप बता सकते हैं कौन था?
मैं इतना ही कहूँगा कि अभी ncp के मेजर लीडर्स में से कोई था। तो फिर मैंने मेरी पार्टी में भी बातचीत की, मैंने कहा कि देखिए इन्होंने तो धोखा दे दिया है और हम लोगों को तो उनकी क्या बातचीत चल रही है समझ में आ गया था, ये तो अपने साथ नहीं आने वाले, तो अब हमको at least we should see that he doesn't succeed, मतलब कोई अपने को बैकस्टैप करके सक्सीड हो जाए तो इट्स नॉट गुड. तो मुझे परमिशन मिली, उसके बाद हमने मीटिंग की और मैं वापस कहता हूँ, हमने मीटिंग शरद पवार जी के साथ की। शरद पवार जी ने इस बात को माना कि महाराष्ट्र में स्टेबल गवर्नमेंट देंगे, bjp और ncp साथ में आएंगे। शरद पवार जी ने ये जिम्मेदारी मुझ पर और अजीत पवार पर दी। हम लोगों ने कितने मिनिस्टर्स, कौन से पोर्टफोलियोज, कौन से डिस्ट्रिक्ट्स फॉर गार्डियन मिनिस्टर, ये सारी चीज़ें तय की। And one fine morning Pawar साहब पीछे हट गए और पवार साहब ने इनके साथ जाने का फैसला किया। उस समय अजित पवार ने कहा कि इतने आगे जाने के बाद मैं वापस नहीं आ सकता हूँ, मैं ऐसा काम नहीं कर सकता हूँ, क्योंकि आपने मुझे आगे किया, आपने मुझे जिम्मेदारी दी थी। सो we continued और हम लोगों ने शपथ ली। अनफॉर्चुनेटली उस समय सुप्रीम कोर्ट ने जो वर्डिक्ट दिया, उस वर्डिक्ट का अगर हम लोग एनालिसिस करें तो जो अजित पवार के साथ लोग थे वो अगर हमारे साथ रहते तो डिस्क्वालीफाई हो जाते हैं, और उसके चलते there was no alternative, क्योंकि पार्टी तो नहीं आई थी, लोग आए थे उस समय, और सुप्रीम कोर्ट का वर्डिक्ट इस प्रकार का था, तो there was a possibility, तो इसलिए अजित पवार वापस चले गए। तो इसलिए मैं ये मानता हूं कि जहां तक बैकस्टेबिंग का सवाल है तो बैकस्टेबिंग तो उद्धव ठाकरे ने किया है, लेकिन डबल प्ले का सवाल है तो वो पवार जी ने किया है।